हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग घर पर स्वस्थ होंगे। दोस्तों, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम आजकल के समय में काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम हो गई है। दुनिया में हर दस में से चार लोगों को यह दिक्कत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गैस्ट्रिक प्रॉब्लम में काम आने वाले कैप्सूल OMEZ D के बारे में। OMEZ D इंडिया का नंबर वन प्रिस्क्राइब ब्रांड है ओमीप्राजोल सॉल्ट में। तो दोस्तों, OMEZ D की एक स्ट्रिप कुछ इस तरह से दिखाई देती है। इसकी एक स्ट्रिप में पंद्रह कैप्सूल होते हैं और इसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वह है omeprazole twenty M G and domperidone thirty M G in sustain release, मतलब वो धीरे धीरे रिलीज़ होता रहता है। और इसे डॉक्टर रेड्डीज़ नाम की कंपनी बनाती है जो कि एक मल्टीनेशनल हाउस है। दोस्तों, OMEZ D की अगर प्राइसिंग की बात करें तो इसका एक स्ट्रिप की प्राइस है one sixty one point five zero, मतलब एक सौ इकसठ रुपये पचास पैसे पंद्रह कैप्सूल के लिए। दोस्तों, सवाल अब ये आता है कि इसे किस किस इंडिकेशन में लिया जा सकता है। तो पेट में होने वाली जलन, गैस, एसिडिटी, सीने में दर्द या पेप्टिक अल्सर। इसके अलावा कई बार कुछ लोगों में जो गैस्ट्रिक जूस होता है उसका रिफ्लक्स होता है, मतलब वो इसोफेगस में आ जाता है, तो इस चीज़ के लिए भी इसे लिया जाता है। OMEZ D में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट ओमीप्राजोल है वह पीपीआई क्लास में आता है, मतलब प्रोटॉन पंप इनहिबिटर, जो कि प्रोटॉन पंप को इनहिबिट कर देते हैं। इसकी वजह से एसिडिटी और गैस की दिक्कत कम होती है। इसके अलावा इसमें जो डोमपेरिडोन है, जो दूसरा इंग्रेडिएंट है, वो प्रोकाइनेटिक एजेंट है जो कि एसिड रिफ्लक्स को कंट्रोल करता है, because ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मोटिलिटी है उसको इंक्रीज़ कर देता है, तो इसकी वजह से रिफ्लक्स होना कम हो जाता है। तो दोस्तों, हम हमेशा से ये कहते आ रहे हैं कि आप कोई भी दवाई खुद से ना लें, उसको किसी डॉक्टर की निगरानी में या डॉक्टर की सलाह के द्वारा ज़रूर लें। OMEZ D को भूखे पेट लेने की सलाह दी जाती है, जिसको खाने से पंद्रह बीस मिनट पहले लिया जाता है। इसे खाने से कुछ side effect भी हो सकते हैं, जैसे नोजिया, कॉन्स्टिपेशन, हेडेक या फिर कुछ सीरियस side effect हो सकते हैं अगर इसको कुछ ज़्यादा समय से लिया जा रहा हो या ज़्यादा मात्रा से लिया जा रहा हो, जैसे कि विटामिन डेफिशिएंसी और किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम। अगर ज़्यादा दिक्कत हो तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों, आपको हमारी दी हुई ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें, और अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, और इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें।
रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और किसी भी क्वेरी के लिए आप हमें डीएम कीजिए।